हेलो दोस्तो पिछली वीडियो में आपने जाना सावन के महने में सिब जी से सम्मंदित सपनों के बारे में तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कुछ और ऐसी चीजों के बारे में जो सिब जी से सम्मंदित हैं और अगर आप उन चीजों को सपने में देखते हैं तो उनका हमारे जीवन पर क्या प्रवाब पड़ता है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं सपने में सिबलिंग आना मतलब जीवन के सभी बुरे गटकों को नश्ट करने बाला है और आपने अपने कर्मों के अनुसार सुक दुख पा लिया है अब आपकी सारी समस्याओं का अंत होने बाला है दोस्तो जोतिशों के अनुसार अगर सपने में आपको सिबजी और माता पारवती जी की मूर्ती दिखाई देती है तो इसका मतलब यह होता है कि आपको पैसे से जुड़ा कोई सुबसमाचार मिल सकता है नमर 17, सिं मंदिर दिखाई देना दोश्तों अगर आपको सबने में सिं मंदिर दिखाई देता है तो इसका मतलब ये होता है कि लब्मे समय से चली आ रही भीमारी से छुटकारा मिल सकता है अगर आप अपने सपने में सिब जी को नर्त करती हुए देखते हैं तो इसका मतलब होता है आपके लिए धन प्राप्त करने का योग बन रहा है दोस्तो सपने में सिब लिग की पूजा करते देखने का मतलब जीवन में परिशानिया दूर होने का संकेत होता है तो ये थी जानकारियां सपने में सिर्फ जी से जुड़ी चीजों के बारे में वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद